हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज का वीडियो में हम आपको सिखाएंगे use of he, she, it. इसका यूज हम कैसे करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम ये तीनों के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ही। ही में किसमें यूज होता है? जब कोई हम मेल के बारे में बात करते हैं, यानी जब कोई हम पुरुष जाति के बारे में बात करते हैं तो वहाँ ही का यूज होता है। तो बच्चों, अगर आपको ये मेल और पुरुष जाति नहीं समझ में आ रहा है तो कोई बात नहीं, आपको एकदम इजी से हम समझा दे रहे हैं। जब कोई बॉय के बारे में यानी कोई लड़का के बारे में बात करते हैं तो वहाँ ही का यूज होता है। जैसे बॉय, फादर, अंकल, ये सब क्या है? ही है। ग्रैंडफादर, किंग, ये सब ही है, यानी इससे बॉय का पता चल रहा है, लड़का जात का पता चल रहा है, इसलिए उसमें ही का यूज होगा। नेक्स्ट देखिए सी। सी में फीमेल के बारे में हम बात करते हैं। फीमेल मतलब स्त्री जाति। अगर बच्चों आपको ये फीमेल और स्त्री नहीं पता चल रहा है तो कोई बात नहीं, खाली आप इतना दिमाग में रख लीजिए जिसमें गर्ल के बारे में बारे में पता चलता है, गर्ल्स के बारे में पता चलता है, उसमें लड़की का बारे में पता चलता है, उसमें हम सी का यूज करते हैं। एग्जाम्पल में देखिए, girl, mother, aunt, queen, sister, ये सब क्या है? सी है। इसमें क्या गर्ल्स के बारे में पता चल रहा है। अब हम बात करेंगे ईट के बारे में। जब कोई एनिमल्स, थिंग्स और प्लेस के बारे में पता चले तब उसमें ईट का यूज होता है। तो चलिए कुछ हम एक्सरसाइज वर्क से आपको हम और इसको इजी तरीका से समझाते हैं। अब बच्चों देखिए, यहाँ कुछ फिलिंग द ब्लैंक्स हम दिए हैं, इससे आपको ही, सी और ईट का क्लियर और हम अच्छा से कर देंगे। Fill in the blanks with he, she, it. यहाँ पर आपको समझ के लिखना है। यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स है, इसको आपको ही, सी और इट से इसको फिल करना है। आपको यहाँ पर समझने होगा कि कहाँ पर किसका यूज होगा। तो सबसे पहले बच्चों आपको हम और एक बार रिपीट कर दे रहे हैं ताकि आप एकदम क्लियरली समझ लें। जब ही, ही आप कहाँ पर लिखेंगे, ही का यूज आपको कहाँ करना है? जब आप देखेंगे कि कोई बॉय के बारे में बात होगा, जब कोई बॉय के बारे में बात होगा तब आप वहाँ ही का यूज करेंगे।
और जब आप ही को हम क्लियर कर दिए, जब भी कोई बॉय के बारे में लड़का का पता चलेगा तो आप वहाँ पर ही का यूज़ करेंगे। अब हम आते हैं सी। सी जब आपको गर्ल्स के बारे में, गर्ल के बारे में पता चलेगा, लड़की के बारे में पता चलेगा, तब आप वहाँ पर सी का यूज़ करेंगे। ये भी आपको पता चल गया। और नेक्स्ट देखिए ईट। ईट में कैसे पता चलेगा ईट लिखना है? जब कोई एनिमल थिंग्स या तो प्लेस का बारे में पता चलेगा तब आप वहाँ पर ईट का यूज़ करेंगे, चाहे वो लिविंग थिंग्स हो चाहे वो नॉन लिविंग थिंग्स हो, उसके बारे में आपको जब पता चलेगा तब उसमें आप ईट लिखेंगे। अब यहाँ पर आप फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, डैश is a boy. तो बॉय में क्या होगा, इसमें क्या यूज होगा? ही। बॉय में ही होगा। नेक्स्ट देखिए, dash is a police man. Police man में क्या होगा? ही। पुलिस मैन में होगा ही, क्योंकि इससे क्या पता चल रहा? बॉय का पता चल रहा, लड़का का पता चल रहा, इसलिए यहाँ पर होगा ही। नेक्स्ट देखिए third number, dash is a kite. Kite, तो यहाँ पर काइट क्या है? थिंग्स है, तो इसलिए थिंग्स रहने से क्या होगा? इट, यहाँ पर इट होगा। नेक्स्ट देखिए, डैश इज राहुल. तो राहुल क्या है? लड़का का नाम है, बॉय का नाम है, इसलिए यहाँ पर बॉय का पता चल रहा है, इसलिए हो जाएगा ही। नेक्स्ट देखिए, डैश is a रानी। रानी क्या है? गर्ल्स है, गर्ल है, लड़की है। यहाँ पर गर्ल्स का पता चल रहा है, इसलिए यहाँ पर गर्ल है, इसलिए हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, डैश इज माय बुक. और ये बुक क्या है? ये भी थिंग्स है, इसलिए क्या हो जाएगा? ईट। यहाँ यूज होगा ईट। नेक्स्ट देखिए सेवेंथ नंबर में, dash is a nurse. Nurse में क्या होगा? अभी तक बच्चों आपको समझ में आ ही गया होगा, नर्स क्या है? सी, क्योंकि इसमें गर्ल का पता चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, dash is my uncle. Uncle क्या है? अंकल ही।
अंकल में ही होगा, क्योंकि इसमें भी बॉय का पता चल रहा है। नेक्स्ट देखिए नाइन्थ नंबर में dash is my mother. Mother में बच्चों क्या होगा? सी। मदर क्या होगा? सी। टेन नंबर में देखिए dash is a flower. Flower में क्या होगा? इसमें, इस फ्लावर में ना ही बॉय का पता चल रहा और ना ही इसमें गर्ल का पता चल रहा, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा it. It is a flower. Eleven number में देखिए dash is a car. Car में क्या होगा? ये भी ना बॉय है ना गर्ल है, तो ये क्या है? ये थिंग्स है, तो ये हो जाएगा it. नेक्स्ट देखिए dash is a chair. Chair भी थिंग्स है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा it. तो बच्चों और एक बार फिर से हम इसको रिपीट कर रहे हैं, आप एकदम याद रखिएगा। ही में बॉय का पता चलेगा, जैसे फादर, अंकल, ब्रदर, किंग, और सी में गर्ल का पता चलेगा। सी में याद रखिएगा गर्ल का पता चलेगा, लड़की का पता चलेगा। सी भी आपका क्लियर हो गया, ही भी क्लियर हो, क्लियर हो गया, और ईट में आपको एनिमल्स, थिंग और प्लेस का पता चलेगा। तो आपको ये सारा चीज एकदम क्लियर हो जाएगा। तो बच्चों अगर आपको मेरा पढ़ाई अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब अभी तक आपने अगर नहीं किए हैं तो ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Thank you so much.